कि हमें आजाद बिना खडग बिना धाल साबर मते के तंस तुने कर दिया नमत हैं उनको नत मस्तर हैं हम कविदा के मात्यां से भारत की वीश्त अपूचों को सचे अर्फों में सधांचिली अर्फित करें लीश्त की लाखी उसमें तन पर दफ्टी का चोला सबक अईंसा का सिखलाया वाई अम्रिश उसने गोला बापू के इस रंच में रंकर देश का बच्चा बच्चा बोला कर देंगे भारत माप पर अर्पर हम अपनी जान को हम सब घबते याद करेंगे गांधी के वलिदान को चक्षे के दाने बाले से उनने भारत का इतियास रचा हिंदो मुझे जिख किसाई सम्में एक विश्वास रचा सहर गया इदेशि सिरंग की रंडे का अभ्यास रचा मार गये अंग्रेजी साशिक बापो की पैचान को हम शर्दा से याद करेंगे गांधी के वलिदान को जीवन के जोखे मरस्तल में जेले ये जंजावत कई जितनी बाधाफंट तक आते उनसे ये पाते शक्ती नहीं विश्वास इधर मुनिष्ट्र कर्मट निजदेश ब्रेम से उत्तो सामर्थ हिमाले से उची मन में जलती घ्यान जो हे कदमे छोटे से दिखते हे कोटी-कोटी जन के प्यारे हे लाल पहाद और शास्त्रिवे से इस भर्ती के रखवारे उनके ही दिड़ हनशाचन से बापाक हिंद से हारा था जई जबान और जई किसान या उनका ही दो नाहा था मैं दाशकन शांती है तू जिन शांती वहीं पर प्रातु हुई सोया हे लाल पहादूर अब या खबर वहीं से प्रातु हुई थे कस्ते छोटे से दिख्ते थे कोटी-कोटी जन के प्यारे थे लाल पहादूर शास्त्री में थे इस गर्ती के रखवारे शाली शिक्षार्थियों द्वारा की गई प्रस्तुती के माधियं से सभी भारतिय अपने आदर्ष एबं युग प्रस्ता मानत्ता की हूँटी और आधुनिक्ता के आधुनिक प्रति सादा जीवन उच्विचार वाले आदर्ष पुरुषों को शक्षक नमन है साथिका तेज अहिंसा की बड़ अमर जोती चल्दी रहे तेरे बच्चिनों पर बाभू दुनिया सारी चल्दी रहे कोई भी युद बिना हद्यार तथा स्मूर बहाए नहीं चीता जा सकता बरंदु कांदी जी ने अपने सक्षे अहिंसा की इनी हधियार से अंग्रीजों की हुपूमत भोखारत माता के समख नतमस्तक कर दिया महात्मा पांदी एक ऐसे विचार है जो कभी मर नहीं सकते करुणों दिलों में आज भी भी जिन्दा है उनका दिया सक्षे वा एहिंसा ऐसा शस्त्र है जिसका यह समाज सदे हरे ही रहेगा आएए अब हमारे की जिद्जारे के चठी से बारवी कश्वत की जिद्जार्चियों द्वारा द्रिटा के शरीर विचार वैगों से संपन पूझे कांगी जीपर एक विशे प्रेड़ना मई एवग समेदना मई प्रसर को आपने साथ करते हैं प्रसर नाटिका का विशे है काथी एक प्रेड़ना स्टोड अब हमें भी देश भक्ती का पर्फ निवाना है मेरे स्कूल मेरे स्काइप्रा है मैं होनी जा रहा है अब कौन मैं आतर है गानी जानी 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 आतर है को तो ने में पुछ इसमाना जाता हूँ इतारा, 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 अज़कारे तू इतारा. इस वेक्टिप में वे बारे में, इतना कुछ लिखा और कहा जाओ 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 जाओ? ऐसे महात्मी भूली के नाव के उचारन पात्र से मस्टिष्ट में एक द्रोमाच और एक सद्धा की भावना स्वधाबे की उमड़ करती है। अन्याय की दर्पे गान्थी भारत को अज़ाओ कराने की तड़क कर नाम है गान्थी। जुने हम राश्ट प्रपेटा, महात्मा और प्यार से बापो भी खेंते हैं। महात्मा कामी का जड़ दो अक्टूबर सन 1879 को गुच्छार के पूरबंदर में हुआ था। मोहत्दार बच्पन से ही सद्ध के माज़ पर चल पड़े थे। वेराजा हवेस्ट्रन से अत्यांति मी कभावे थे। एक बर उन्हें विज्याले में एक अंग्रेज अफस्ट आए और उने बच्छों को अंग्रेजी के कुछ कठिन शब लिखने को कहा। वुद मॉर्णूदू यौल वाइवाट पड़ेश्टू ए यू! को देज्यो रिंथा? मुझे इसकी स्थाएले करिंदू वागात वाले बस्टी का देशा लिखेश्टू मुझे जुर मोल्ना आपा गात परना पासने दिख पहने चाथ ही पगरी चलते थे वो जांडे ना दिख उना पे घर-चर-घर खुण कर फुण का ना ओए जो आप परणा उसका छोचाना और तर पड़ की चांडे दूले थे पदले थे वो चलते सीना दागे बड़े खोकर गांडी जी दरस्टे के पढ़ाई करने इंग्लाइन चले जरेगी और वहां से रख्षे रख्षे रख्षेता पर अच्छू एक खटना ने उतके जीवत दिशाही बददी जब विट्रेग में कफ़र करने जी करिवस कि इंगे हुआ दो एक़्स चाह्ट के सब एक जब हिर सबक्ष्टना अकॉ जो सावर मां देखो इस दुस्तानियों की दुर्दशा को देखकर वो भारत को गुलाने की बेडियों से मुख्थ कराने के लिए अपने देश वापस आगे देश वापस आगे उन्होंने सत्याजर्थ असहियों आंदोलन, भारत फुरों आंदोलन, दाँई आखकर जैसे तमाँ आंदोलन वप्रियास दिये और अपने देश को आजादी दिलाएगे ना बर्मती की संथ तुनी कर दिया अपना बेभी अपने आजादी दिलाएगे ना बर्मती की संथ तुनी कर दिया अपना ना बर्मती की संथ तुनी कर दिया अपना बेभी अपने आजादी दिलाएगे ना बर्मती की संथ तुनी कर दिया अपना उन्हों ने साबर्मती आज्टां की स्थाबना और साधा जीवन उस्चे विचार की आजास कर चलना प्रारण हुए प्रांगी जी ने नारी पुतना का उनके अधिकार उनकी सिच्चा एवं बालिका सिच्चा पर मिशेश बाल दिया गांगी ली के हिद्र में अपना देश भारत वस्ता था बिहाय के चंपारण जिले में नील की ख्यती करने बाले खिसानों की कवर्ण कुकार को सुनकर गांगी जी वहां गया उन्होंने और माता कस्तूर्बा ने देखा कि वहां की महिलाओं के पास पहनने के लिए वस्त करी नहीं थे उन्हें यह देखकर एक आग्वास चालगा तब कहां भी लिने शपती की देशवासियों को स्वावलंबी बनाना होगा पाट से आप सभी लोग अपने वस्त स्वैप बूनेंगे जद्वत चलाएंगे और स्वावलंबी बनेंगे भी लोग अधिक एर भी आग्वासियों को सिर्भी लोग नियुकर नाना है जाने वे वे वैश्म जनकान देने करिये देल परादिये जाने वे पर्दु की उप्राद करें दुए वजरंग माजना आने वे उनकी यह जात्रा आहिंसा अर्गुमेंस पे लेकर उनके राश्प्रपिता महातुपाफ कांधी बनने तक और उनके जीवन सर्यत चती नहीं धान्यवाद इसी क्रम में आगी पड़ती हुए अगली तर्कुती कश्का छटी से बाजी तरके छात्रों गवारा एक देश भक्ती दीत है गीत का नाम आज देश दो अक्टूबर का दिन आज दिन है बड़ा महान आज दिन दो फूल के ले हैं जिन से में का हिंदुस्कान जे जवान जे गिसान जे जवान जे गिसान नामें का बापू गाती और इनाल बहादुर है एक नारा अमर देश में जे जवान जे गिसान जे जवान जे गिसान बापू जिसने आलबता का दुनिया को संदेश दिया बापू जिसने आलबता का दुनिया को संदेश दिया बापू जोर भारत की संदेश दिया बापू जोर भारत की संदेश दिया नार महादूर जिसने हमको गर्व से जीना सिक्राया सच पूछो तो गीता का अर्द्या इसी में दोर आया जे जवाल जे इसलाब जे इपिस्तान आज के दो अपि दूनर जारि आज को दिन है बड़ा महाल आज के दिन दो फूल खिले हैं जिन से वह गां हिंदोस्तान को समझ मुद इस इत कि लिए बहुत बहुत धन्यवाद है अब मैं विज्यानिकी पर्भानाचालया आजरनिया श्रीमति अरुना देखो आमंदिक करी हूं कि वे आय और अपने आशिर वजन लेकर हमारा मार्स प्रशब रहा हुआ। अब अब देख गांधी जी और शास्त्री जी, at least we can follow some values given by both of them. Gandhiji always said, you will read this when you move ahead, that there is enough for everyone's need but not for anyone's greed. Do you understand the meaning? Yes, that means that the earth has plenty of resources for everybody to get their share. But if I want to have more and more for myself, it is my greed. And then the earth will not be able to provide me enough, isn't it? So you all are growing and I know that this is a phase when you want your parents to give you the best. But you must understand that as parents they are doing their best. Yes, but don't become greedy, don't become too expecting from them. We can do it. . . . . . झाल ।